बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहां आपको बता दें कि खबर देवबंद से आप तक पहुंचा रहा है, जहां पर मजदूरी मांगने पर मजदूर की पिटाई की गई है। आपको बता दें कि अपनी मजदूरी मांगने पर की गई मजदूर की पिटाई, थाना नागल क्षेत्र के गांव नोंजली का ये मामला सामने आ रहा। दबंगों द्वारा मजदूर को खेत में दौड़ा दौड़ा कर पीटा गया। सिड़की पुलिस चौकी में घायल की नहीं हुई सुनवाई, जिसके बाद पीड़ितों ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से अब न्याय की गुहार लगाई है, जहां पर गांव में अपना डर बैठाने के लिए दबंगों के द्वारा ये पिटाई की गई। मोबाइल कैमरे से बनाया गया पिटाई का वीडियो। तो आपको बता दें कि ये मामला सामने आ रहा है, ये देवबंद से आप तक खबर पहुंचा रहा है, जहां पर मजदूरी मांगने को लेकर मजदूरी मांगने पर एक मजदूर की पिटाई की गई है।
कौन सा गलत काम कर रहा, कौन सा गलत काम कर रहा?
इसकी तस्वीरें आप देख सकते हैं। आपको बता दें कि मजदूर के द्वारा अपनी मजदूरी मांगने को लेकर उसकी पिटाई की गई। इस पर अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं हुई है।
सच्ची बता दो, गलत काम बहुत कर रहे गांव
इसकी तस्वीरें हम आप तक पहुंचा रहे हैं, आप तस्वीरें देख सकते हैं।
में बहुत गलत काम कर रहे।
थाना नागल क्षेत्र के गांव नोंजली का ये मामला सामने आया, जिसकी तस्वीरें आप देख सकते हैं। आपको बता दें कि इस युवक के द्वारा अपनी मजदूरी मांगने पर दबंगों के द्वारा उसकी पिटाई की गई।
यहाँ बैठो, यहाँ बैठो दोनों, करोगे क्या गलत काम?
देखा मुझे दोनों।
इस पर हमारे साथ संवाददाता श्रीकांत त्यागी जुड़े हैं।
करोगे क्या गलत काम? यहाँ बैठ के दोनों।
श्रीकांत, इस तरीके के दबंगों की दबंगई अक्सर देखने को मिल रही है, जहां पर अभी एक मजदूर के द्वारा अपनी ही मजदूरी मांगने पर उसकी पिटाई का ये वीडियो वायरल हो रहा है। इसको लेकर क्या जानकारी है?
जी बिल्कुल, एक पश्चिम यूपी में यह पैटर्न सा चल गया है, जिस प्रकार से दबंग बेखौफ होकर लोगों की पिटाई करते हैं, फिर सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल करते हैं, तो कहीं ना कहीं एक ये कानून व्यवस्था को भी एक बड़ी चुनौती है इस प्रकार के लोग दे रहे हैं। ये मामला थाना नागल क्षेत्र के गांव नोंजली का पड़ता है। ये यहाँ पर अपनी मजदूरी मांगने गए थे, इन्होंने काम किया था, इसी गांव के मजदूर हैं। तो जिस प्रकार ये कुछ उस दौरान कुछ कहा सुनी हो जाती है और इनको खेत में जिस प्रकार दौड़ा दौड़ा कर पीटा गया, 8-10 युवक लगातार लाठी डंडों से पीट रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ी आने वाले समय में कानून व्यवस्था को जिस प्रकार से चुनौती दी जा रही है। जी।
जी, ये अहम जानकारी देने के लिए धन्यवाद प्रशांत। तो आपको बता दें कि ये वीडियो आप देख सकते हैं, जहां पर दबंगों के द्वारा एक मजदूर की किस तरीके से पिटाई की जा रही है, दौड़ा दौड़ा कर उसको पीटा जा रहा है।
सच्ची बता दो, गलत काम बहुत कर रहे गांव
तो आपको बता दें कि मजदूर के द्वारा अपनी मजदूरी मांगी थी, जिसके बाद दबंगों के द्वारा इस तरीके से मजदूर की पिटाई की गई।
में बहुत गलत काम कर रहे।
तो आपको बता दें कि अभी तक इस पर किसी भी प्रकार की पुलिस के द्वारा कार्रवाई नहीं की गई है। थाना नागल क्षेत्र के गांव नोंजली का ये मामला सामने आया।
यहाँ बैठो, यहाँ बैठो दोनों, करोगे क्या गलत काम?
देखा मुझे दोनों।
करोगे क्या गलत काम? यहाँ बैठ के दोनों बताओ, करोगे गलत काम?
गलती नहीं करना भाई, उसके साथ हम लगने गए वो भाई पकड़ वो को भाभी
बैठ।
अपना दुम्मा चल बैठ सारे घर की।
आ देख।